दोस्तों, JKITIMantra YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक रहेगा important full forms का, बेसिक इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड ये टॉपिक वेरी इंपॉर्टेंट है और निम्मी की पैटर्न बुक से लिया गया है। यदि आपको टॉपिक अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इसी प्रकार की वीडियो जहां मिलती रहती है। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है important full forms related to electrician theory. और electrician Theory से रिलेटेड ये फुल फॉर्म एग्जाम में पूछी जाती है और यदि आप कंपटीशन एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए ये इम्पोर्टेंट रहने वाली है। तो ये इसका पहला पार्ट रहेगा, नेक्स्ट पार्ट भी अपलोड किए जाएंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं आज की हमारी इम्पोर्टेंट रहने वाली 15 फुल फॉर्म की। तो पहली है CTS, तो ये होती है craftsman training scheme. Craftsman training scheme CTS की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट हमारे पास है NCVT। NCVT की फुल फॉर्म होती है national council on vocational training. तो national council on vocational training NCVT की फुल फॉर्म होती है। इस वीडियो में आपको शुरू से electrician Theory की फुल फॉर्म दी जा रही है। BIS इसकी फुल फॉर्म होती है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। तो bureau of Indian standard BIS की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट हमारे पास है NAS। NAS की फुल फॉर्म होती है national apprenticeship certificate. Apprenticeship certificate, national apprenticeship certificate NAC की फुल फॉर्म होती है। आगे हमारे पास NEC भी आएगा तो उसके बारे में भी बात करेंगे। Next fifth number full form है MCB की। तो इसकी फुल फॉर्म ज़्यादातर सभी को याद होगी कि मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होती है इसकी full form, miniature circuit breaker. PPE personal protective equipment होती है, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण इसे हिंदी में कहते हैं, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। SI होती है स्टैंडर्ड इंटरनेशनल। तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाली है। स्टैंडर्ड इंटरनेशनल एसआई की फुल फॉर्म होती है। आईएसआई ये होती है इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट। तो इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट आईएसआई की फुल फॉर्म होती है। तो आप इन फुल फॉर्म को ज़रूर याद करें क्योंकि एग्जाम में इनके क्वेश्चन बनते हैं और हर बार पूछे भी जाते हैं। कंपटीशन एग्जाम के लिए तो ये इम्पोर्टेंट है ही। आगे बात कर लेते हैं, हमारी फुल फॉर्म है नाइन्थ नंबर एनईसी की। तो चलिए एनसीई की बात कर लेते हैं। नेशनल इलेक्ट्रिकल कोड होती है इसकी फुल फॉर्म। तो नेशनल इलेक्ट्रिकल कोड एनईसी की फुल फॉर्म होती है। पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड होती है, पॉलीविनाइल क्लोराइड होती है और ये एक इंसुलेटर होता है, इंसुलेटर के रूप में इसका यूज किया जाता है, ज़्यादातर आपको पता होगा। जीआई तार होता है, जीआई यानी कि गैल्वेनाइज्ड आयरन होता है, यानी कि इस पे जिंक की परत चढ़ी होती है इस वायर पे, ये एकदम वाइट कलर का होता है और जिंक की परत चढ़ी होती है इस पे, गैल्वेनाइज्ड की होती है। आईई होती है इंडियन इलेक्ट्रिसिटी। तो आईई की फुल फॉर्म सरल होती है, ये भी एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो लिख दी है इंडियन इलेक्ट्रिसिटी होती है। तो एनईसी की फुल फॉर्म थी नेशनल इलेक्ट्रिकल कोड और एनएसी की थी नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट। नेक्स्ट हमारे पास थर्टीन नंबर की बात कर लेते हैं, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स विद्युत वाहक बल EMF की फुल फॉर्म भी है। तो EMF की फुल फॉर्म होती है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। एसी और डीसी करंट की भी पूछी जा सकती है, आपको पता होनी चाहिए कि एसी यानी कि अल्टरनेटिंग करंट होता है और डीसी यानी कि डायरेक्ट करंट होता है। एसडब्ल्यूजी स्टैंडर्ड वायर गेज, तो वायर कितने गेज का है उसकी गेज मापने के लिए एसडब्ल्यूजी का यूज किया जाता है। इसकी फुल फॉर्म होती है स्टैंडर्ड वायर गेज। तो आज के लिए हमारा पहला पार्ट जिसमें 15 फुल फॉर्म अपलोड की है, इसके आगे भी फुल फॉर्म के पार्ट अपलोड किए जाएंगे। ये पार्ट्स electrician Theory के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, कंपटीशन एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हैं तो इनके लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आपको इसी प्रकार के वीडियो जहां मिलते रहते हैं। और nimi book से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैंने पहले से अपलोड कर रखे हैं, उसकी एक प्लेलिस्ट भी बनाई है, तो आप उन वीडियोज को प्लेलिस्ट से ज़रूर देखें, आपके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाले क्वेश्चन अपलोड किए हैं।